हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E S smart classes में। जैसे कि हम सीटेट सेकंड पेपर के लिए NCERT की साइंस कंप्लीट कर रहे हैं तो आज यहाँ पर हम क्लास एट का चैप्टर एट कंप्लीट करेंगे, बल तथा दाब। इससे पहले हम क्लास सिक्स सेवन्थ की बुक कंप्लीट कर चुके हैं, जिसने ना देखा हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है प्लेलिस्ट का, वहाँ से आप लोग पूरे वीडियो देख सकते हैं। जल्द ही आपकी ये क्लास एट की बुक भी कंप्लीट होने वाली है। इसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन आपको पढ़ना चाहिए, कितनी आपकी तैयारी है, सारी चीज़ें वहाँ से आपकी क्लियर हो जाएंगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। आज का देखिए चैप्टर है अध्याय एट, बल तथा दाब। बहुत ही अच्छा चैप्टर है। देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सभी को मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है। इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी। व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट है देखिए, किसी वस्तु पर लगने वाले धक्के, अभिकर्षण या खिंचाव, अपकर्षण को बल कहते हैं। बल की मात्रा, बल का मात्रक न्यूटन होता है। तो जब भी देखिए किसी वस्तु पर कोई धक्का लगाया जाए या उसको खींचा जाए तो धक्के को देखिए अभिकर्षण और खींचने को क्या कहते हैं, अपकर्षण। तो जब किसी वस्तु पर कोई धक्का लगाया जाए और उसका खिंचाव हो तो क्या कहलाता है आपका, बल कहलाता है। बल का मात्रक होता है न्यूटन। वस्तु में गति बल के कारण होती है। तो किसी वस्तु में भी जो गति होती है, जब उसमें बल लगाएंगे, कोई धक्का लगाएंगे, खींचेंगे तो किसके कारण होगी, जब कोई बल लगाएंगे तभी तो गति होगी। अभिकर्षण का अर्थ खींचना होता है और अपकर्षण का अर्थ धक्का देना होता है। बल लगने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में अन्योन्य क्रिया होनी चाहिए। जब दो वस्तुओं में कोई क्रिया होगी तभी बल लगेगा। दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण उनके बीच बल लगता है। गति विराम अवस्था अथवा गतिशील अवस्था में हो सकता है। तो देखिए गति जो होती है विराम अवस्था में अथवा गतिशील अवस्था में हो सकती है। मतलब क्या हुआ इसका कि विराम अवस्था में भी गति की जा सकती है और अगर कोई वस्तु गतिशील अवस्था में है तो भी उसमें बल लगाकर और अधिक गति बढ़ाई जा सकती है। किसी वस्तु पर एक ही दिशा में लगाए गए बल जुड़ जाते हैं। यदि किसी वस्तु पर दो बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो इस पर लगने वाला कुल बल दोनों बल के अंतर के बराबर होता है। अब देखिए एक ही दिशा में बल लगाया जाए तो प्लस होगा और अगर अलग अलग दिशा में लगाया जा रहा है तो क्या होगा आपका, घटेगा, मतलब दोनों का अंतर निकाला जाएगा। नेक्स्ट है, बल एक दूसरे के से बड़ा या छोटा हो सकता है। बल प्रबलता प्रायः इसके परिणाम से मापी जाती है। तो देखिए जितना बल लगाया जाएगा उसका परिणाम उतना ही आएगा। कम बल लगाया जाएगा तो उसका परिणाम भी कम होगा, ज़्यादा बल लगाया जाएगा तो उसका परिणाम भी ज़्यादा होगा। तो ये इसकी प्रबलता से हम माप सकते हैं कि बल कितना लगाया गया, बल छोटा या बड़ा दोनों हो सकते हैं। यदि लगाए गए बल की दिशा या परिमाण में परिवर्तन हो जाए तो उसका प्रभाव भी बदल जाता है। यदि देखिए दिशा बदल दी जाए बल की, साथ ही में उसका परिमाण कम या ज़्यादा, ज़्यादा बल लगा दिया जाए, कम बल लगा दिया जाए, तो जो बल का परिमाण होगा, जो बल से परिवर्तन होना होगा, वो भी बदल जाएगा। किसी वस्तु पर लगाए गए बल द्वारा उसकी चाल बदली जा सकती है। यदि लगाया गया बल गति की दिशा में हो तो वस्तु की चाल बढ़ जाती है और यदि लगाया गया बल वस्तु की विपरीत दिशा में या गति की विपरीत दिशा में होगी तो उसकी चाल क्या हो जाएगी, घट जाएगी। जैसे ऐसे कोई, ये कोई सामान है, इसी ऐसे ऐसे जा रहा है मान लीजिए, अगर इसी दिशा में हम बल लगाएँगे तो इसकी चाल और तेज़ी से बढ़ेगी। अगर इधर से हम कोई बल ला कर रख देंगे तो देखिए इसकी जो चाल होगी वो घट जाएगी। नेक्स्ट है, यदि बल वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में लगाया जाए तो वस्तु की चाल कम हो जाती है, जो मैंने भी आपको समझा दिया। बल द्वारा किसी वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन लाया जा सकता है। तो बल लगाकर देखिए कोई वस्तु गतिमान है तो उसकी अवस्था में हम परिवर्तन कर सकते हैं, इधर उधर मोड़ सकते हैं, उसकी चाल को कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, तो बल द्वारा ये सारे काम किए जा सकते हैं। विराम अवस्था को शून्य चाल की अवस्था माना जाता है। जब कोई वस्तु विराम अवस्था में हो, चल नहीं रही हो, तो क्या माना जाएगा, शून्य चाल की अवस्था में है। कोई विराम, कोई वस्तु विराम अवस्था में गतिशील हो सकती है, दोनों ही इसकी गति की अवस्थाएँ हैं। किसी वस्तु पर बल लगाने पर उसकी आकृति में परिवर्तन हो सकता है। नेक्स्ट है देखिए पेशी बल। हमारी मांसपेशियों के क्रिया क्रिया स्वरूप लगने वाले बल को पेशी बल कहते हैं। तो देखिए जिस बल में हमारी मांसपेशियों का उपयोग किया जाए वो होता है पेशी बल। बैल, घोड़े, गधे एवं ऊँट जैसे पशु हमारे लिए विभिन्न कार्य करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। इन कार्यों को करने के लिए पेशी बल का उपयोग किया जाता है। तो देखिए बैल, घोड़े जो इनके द्वारा काम किए जाते हैं तो ये लोग भी तो अपने पेशी बल का उपयोग करते हैं, तो ये भी एक प्रकार का पेशी बल ही होता है। पेशी बल तभी लगाया जा सकता है जब पेशियां किसी वस्तु के संपर्क में हों, इसलिए इसे संपर्क बल भी कहते हैं। तो देखिए पेशी बल जो होता है इसे संपर्क बल भी कहते हैं। घर्षण बल, वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन का कारण घर्षण बल है। घर्षण बल जो होता है देखिए घर्षण बल सभी गतिशील वस्तुओं पर लगता है और इसकी दिशा सदैव गति की दिशा के विपरीत होती है, क्योंकि घर्षण बल दो सतहों के बीच संपर्क के कारण उत्पन्न होता है। जब दो सतहें संपर्क में आती हैं तो उनके बीच में कौन सा बल उत्पन्न होगा, घर्षण बल उत्पन्न होगा। और घर्षण बल सभी गतिशील वस्तु में लगता है। देखिए इनकी दिशा सदैव किधर होती है, गति की दिशा के विपरीत होती है। घर्षण बल को संपर्क बल का उदाहरण है। तो देखिए घर्षण बल भी संपर्क बल का ही उदाहरण होता है, ये भी एक प्रकार का संपर्क बल होता है। दो चुंबकों में समान ध्रुव एक दूसरे के को प्रतिकर्षित करते हैं, असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो देखिए चुंबक जो होता है उसमें आपके दो ध्रुव होते हैं, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक। मान लीजिए दो चुंबक हैं, एक धनात्मक ध्रुव होगा और एक ऋणात्मक ध्रुव होगा। ऐसे ही धनात्मक ऋणात्मक, जब धन धन को पास में लाया जाएगा तो एक दूसरे से दूर भागेंगे, और जब ऋण धन को पास में लाया जाएगा तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित आकर्षित करेंगे, मतलब एक दूसरे के पास जाएंगे। नेक्स्ट है, दो वस्तुओं के बीच आकर्षण और प्रतिकर्षण भी खींचने या धक्का देने के रूप में देखा जा सकता है। जैसे चुंबक मैंने भी आपको बताया, आकर्षित करेंगे तो ये भी देखिए एक प्रकार का खींचना है, प्रतिकर्षित करेंगे तो मतलब धक्का देना है, एक दूसरे से दूर जाना है, तो ये भी एक प्रकार का देखिए बल माना जा सकता है। नेक्स्ट है, एक चुंबक दूसरे चुंबक पर बगैर संपर्क में आए ही बल लगा सकता है। चुंबक द्वारा लगाया गया बल असंपर्क बल कहलाता है। तो संपर्क बल आपके समझ में आ गया होगा कि जब एक वस्तु द्वारा दूसरी वस्तु पर बल लगाया जाए संपर्क के द्वारा, मतलब उसमें संपर्क की आवश्यकता हो, उसको छूने की आवश्यकता हो या कह सकते हैं, तो जब किसी संपर्क द्वारा बल लगाया जाता है तो संपर्क बल होता है। और चुंबक, दो चुंबक हैं जैसे आपको, तो दूर से ही देखिए दूर भागेगा, दूर से ही खींचेगा, तो वो आपका हो जाता है असंपर्क बल। नेक्स्ट है स्थिर वैद्युत।
एक आवेशित वस्तु किसी दूसरी आवेशित वस्तु अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल स्थिर वैद्युत कहलाता है। तो स्थिर वैद्युत आपका क्या होता है? जब कोई आवेशित वस्तु किसी दूसरी आवेशित वस्तु पर लगाए या अनावेशित वस्तु पर लगाए तो वो आपका कहलाता है स्थिर वैद्युत। स्थिर वैद्युत बल असंपर्क बल के उदाहरण हैं। तो ये भी देखिए असंपर्क बल होता है, इसमें भी किसी संपर्क की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है गुरुत्वीय बल। वस्तुएँ पृथ्वी की ओर इसलिए गिरती हैं क्योंकि यह उन्हें अपनी ओर आकर्षित करता है। इस बल को गुरुत्व बल कहते हैं। तो देखिए गुरुत्वीय बल पृथ्वी पर पाया जाता है और जब भी कोई वस्तु आप ऊपर फेंकेंगे तो वो नीचे क्यों लौट आती है, ऊपर क्यों नहीं चली जाती है? क्योंकि पृथ्वी में गुरुत्व बल है, उसी गुरुत्व बल, वही गुरुत्व बल उसको खींच लेता है और पृथ्वी पर ही वापस चली आती है। वही होता है आपका गुरुत्व बल। नेक्स्ट है दाब। किसी पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब बराबर देखिए आपका होता है बल बटे क्षेत्रफल, मतलब एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को किसी पृष्ठ पर, तो वो आपका कहलाता है दाब। नेक्स्ट है देखिए, पवन तथा चक्रवात वायु दाब के अंतर के कारण बनते हैं। तो वायु दाब में जब अंतर होता है तो क्या बनते हैं आपके? पवन और चक्रवात। यदि बल बराबर हो तो पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना कम होगा उस पर दाब उतना ही अधिक होगा। कील के नुकीले सिरे का क्षेत्रफल इसके शीर्ष की अपेक्षा बहुत कम होता है। यहाँ पर देखिए ये कह रहा है कि अगर बराबर बल आप लगा रहे हैं तो पृष्ठ का क्षेत्रफल, मान लीजिए कोई पृष्ठ है और उसमें पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना ही कम होगा उस पर दाब उतना ही अधिक लगेगा। अगर किसी कील की बात करें तो कील की जो नुकीले सिरे का क्षेत्रफल होता है उसके शीर्ष की अपेक्षा बहुत ही कम होता है, क्योंकि उसका जो सिरा होता है, नुकीला सिरा जो होता है वहाँ का क्षेत्रफल कम होता है, इसलिए वहाँ पर दाब भी कम होता है। नेक्स्ट है वायुमंडल। हमारे चारों ओर वायु है, वायु के इस आवरण को वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडलीय दाब, वायुमंडल वायु पृथ्वी के तल से कई किलोमीटर ऊपर फैल तक फैली है। इस वायु द्वारा लगाए गए दाब को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। देखिए वायुमंडल हमारे चारों ओर जो वायु है वही वायुमंडल है आपका, और जो ये वायुमंडल है वो पृथ्वी, वायुमंडलीय वायु जो है पृथ्वी के तल से कई किलोमीटर ऊपर तक फैली है। जैसे पृथ्वी है तो वायुमंडल जो है कई किलोमीटर तक फैला हुआ है, और इसी वायुमंडल जो द्वारा जो दाब लगाया जाता है वो वायुमंडलीय दाब हो जाता है। हमारे शरीर के अंदर का दाब भी वायुमंडलीय दाब के बराबर है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है। सत्रहवीं शताब्दी में जर्मनी के एक वैज्ञानिक ऑटो वान गैरिक ने बर्तनों से वायु बाहर निकालने के लिए एक पंप का आविष्कार किया था। तो देखिए याद रखिएगा, ऑटो वान गैरिक ने बर्तनों से बाहर निकालने के लिए किसका आविष्कार किया था? एक पंप का आविष्कार किया था। साथ ही में हमारे शरीर के अंदर का जो दाब होता है वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। एक वायुमंडलीय दाब का मान लगभग एक किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। दाब का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। दाब का फार्मूला मैंने आपको बताया, बल बटे क्षेत्रफल। बल का मात्रक आपका हो जाता है न्यूटन और क्षेत्रफल का आपका हो जाता है मीटर स्क्वायर। तो यही हो जाता है पूरा बनकर न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है, पृथ्वी पर समुद्र तल वायुमंडलीय दाब का मान सौ किलोग्राम प्रति वर्ग होता है।
तो देखिए समुद्र तल की यहाँ पर बात की जा रही है कि समुद्र तल वायुमंडलीय दाब का मान कितना होता है तो सौ किलोग्राम प्रति वर्ग होता है। तो यहाँ से देखिए आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। सीटेट पेपर फ़र्स्ट हो या पेपर सेकंड, सभी क्लासें आपकी स्टार्ट हैं। NCERT SST, NCERT science, NCERT EVS, सारी क्लासें स्टार्ट हैं आपकी। तैयारी करते रहिए क्योंकि आगे काफ़ी वैकेंसी आने वाली हैं। बिना सीटेट क्लियर किए आगे आप नहीं जा पाएंगे। सीटेट पास करना बहुत ही ज़रूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.